नमस्कार साथियों, आज हम बात कर लेते हैं भाई दुबई से रिलेटेड। जी हाँ साथियों, दुबई में भी भाई देखिए जैसे जैसे जनता बढ़ती है, जनसंख्या बढ़ती है, तो स्वाभाविक बात है कि वहाँ पे कुछ गलत होना स्वाभाविक सा बन जाता है। जी हाँ, और ख़ास तौर से बता दूं कि जिस देश में हम आके नौकरी करते हैं, जिस जहां कमाने के बाद हमारे परिवार का पेट पलता है, एक तरह से हमारे बच्चे, हमारे बीवी बच्चे, परिवार, माँ बाप, जहां से हम कमा के पैसा भेजते हैं उनसे उनका गुजारा चलता है और वहां आके हम कोई क्राइम करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि वो एक बड़ा इश्यू बन जाता है। जी हाँ, तो मैं इस बात को गलत मानता हूँ। यहाँ हम बात करेंगे पाकिस्तानी। जी हाँ, आप भाई पाकिस्तानी भी, भी मेरे वीडियो काफ़ी सारे आप लोग देखते हैं, तो यहाँ पे बात वो नहीं है कि ये पाकिस्तानी ये इंडियन है, गलत तो गलत है, चाहे वो कोई भी कंट्री का हो। और ख़ास तौर से दूसरी कंट्री में जाके हम गलत काम करते हैं तो एक बड़ा इश्यू, सेंसिटिव इश्यू बन जाता है। इससे कहीं ना कहीं देश की साख खराब होती है। जी हाँ, और भाई दुबई में रह के मैं बहुत सारी चीज़ें देखा है, मैंने नज़दीक से देख भी रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे बोलना अच्छा नहीं लगेगा मुझे। ये कोई पाकिस्तानी बंदा था, उसने ज़बरदस्ती लिफ्ट में लड़की से छेड़छाड़ कर ली फिलिपिनो के साथ। उसके साथ उसके साथ क्या हुआ पूरी हम डिटेल से बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले चाहूँगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, भाई फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो कर लें ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो बता दूं, लगभग दो महीने पहले आज की न्यूज़, ये हालांकि अभी तो कोर्ट का फैसला आया है, ये न्यूज़ है दो महीने पहले की। दुबई में एक सिटी अपार्टमेंट आपको पता है, इंटरनेशनल सिटी, वहाँ पे लगभग फिलिपिनो फिलिपनी मार्केट एक तरह से है, उधर फिलिपनी लोग ज़्यादा रहते हैं। पाकिस्तानी भी दुबई में खूब रहते हैं, इंडिया वाले भी खूब रहते हैं। यहाँ पे कुछ मैंने देखा है प्रैक्टिकली भी लोग कुछ गलत एक्टिविटी में ज़्यादा आकर्षित हो जाते हैं, लड़की की तरफ आकर्षित होना ठीक है, सहमति एक अलग इश्यू होता है, लेकिन जब हम किसी के साथ ज़बरदस्ती करने लग जाते हैं तो उसका नतीजा क्या हो सकता है हमने सोचा नहीं है। हम तो अपनी कोशिश करते हैं, लेकिन वो कोशिश फिर गलत साबित हो जाती है और फिर जेल में जाना और फिर और बड़ी बेइज्जती करवाना, ये आप मान सकते हैं। हुआ क्या कि फिलिपिनो कोई अपने घर पे जा रही थी जॉब से निकले के, इंटरनेशनल जो इनका सिटी मार्केट है उनकी तरफ, तो एक पाकिस्तानी लड़के ने लिफ्ट में, जी हाँ, वो उसका पीछा करते करते आया, लिफ्ट में उसके साथ शामिल हो गया। जी हाँ, आपको पता है भाई दुबई तो लिफ्टों में चलती है, पूरे अपार्टमेंट में है। एक दूसरी एक पहली अगर आप मंजिल पे भी जाते हो तो लिफ्ट से जाना होता है, तो वो बंदा मौका पाके उस लिफ्ट में घुस गया फिलिपिना, और वो दो ही लिफ्ट में होते हैं। हालांकि कुछ लिफ्टें पुरानी जो बिल्डिंगें हैं उसमें कैमरे नहीं होते, नई वाली जो बिल्डिंग है उनमें तो आजकल कैमरे की फैसिलिटी भी है, लिफ्ट के अंदर भी कोई गलत कर रहा है तो कैमरे की नज़र में आ जाता है। लेकिन फिर भी कुछ लोगों का माइंड दिमाग से निकल जाता है, या उनको पता नहीं रहता, या फिर वो यहाँ रहते हैं, वो दो किलोमीटर दूर जाके हरकत करते हैं तो उनको नहीं पता होता कि आप सीसीटीवी कैमरे में कैद हो रहे हो। कितनी बड़ी बात है यार, गलत काम करते हुए आप कैमरे में देख रहे हो, आपको कोई देख रहा है, फिर वो एविडेंस के तौर पे काम आएगा, तो आपको वहाँ पे सफाई देना, मौका मारना, या फिर झूठ बोलने की गुंजाइश खत्म हो जाती है। उसने उसके साथ ज़बरदस्ती तरीके से, इलीगल तरीके से उसको छुआ, उसके साथ छेड़छाड़ की, ज़बरदस्ती उसको बोला कि मैं तेरे से प्यार करता हूँ, तेरे से शादी करना चाहता हूँ वगैरह वगैरह। लड़की ने उसको समझाया बुझाया, नहीं माना। फिर एक दो दिन बाद में अगर ऐसी हरकत ज़बरदस्ती उसने उसके साथ करने की कोशिश की तो भाई उसने फिर क्या करना था, पुलिस में शिकायत कर दी, मुकदमा दर्ज हो गया। और आपको पता है यहाँ तो टू एंड होता है, इंडिया पाकिस्तान तो है नहीं कि वहाँ टाइम लगेगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तुरंत पुलिस ने उसको अरेस्ट किया, कोर्ट में उसको गवाही के लिए कोर्ट ने उसको सज़ा भी सुना दी, दो तीन महीने। यहाँ तुरंत फैसले होते हैं, आप सबको पता ही होता है। तो उसको सज़ा सुना दी तीन महीने की। वो तो सिर्फ छेड़छाड़ का मुकदमा लगा, तीन महीने की सज़ा सुनाने के बाद उसको आदेश दिया कोर्ट ने कि जैसे इसकी सज़ा पूरी हो उसको पकड़ के उसको ब्लैक लिस्ट लाइफ टाइम करके पाकिस्तान में उसको एक तरह से पार्सल कर दिया जाए। ऐसे लोगों को पार्सल ही बोल सकते हैं और क्या बोलेंगे। तो कोर्ट ने आदेश दे दिया भाई जैसे ही सज़ा हो इसको निर्वासित कर दो दुबई से लाइफ टाइम के लिए। तो भाई क्या है ये, ये ऐसा प्यार होता है? आप जॉब कर रहे थे, आपका जॉब गया, आपकी सज़ा हो गई, पूरे आपके परिवार समाज मोहल्ले में पता लग गया कि हमारा परिवार का बंदा हमारे दुबई गया था, वो जेल में है, लड़की छेड़छाड़ के मामले में ऊपर से। कितनी गंदी बात है यार। फिर पता चला लाइफ टाइम के लिए बंदा बैन होके दुबई जा रहा है, टाटा बाय बाय। ऐसा क्या है ये? आपका परिवार, आपका, आपकी इज्जत क्या है भाई? तो मेरा एक कहने का मतलब ये है कि आप दुबई में, गल्फ कंट्री में कहीं पर भी जॉब कर रहे हैं, सहमति अलग चीज़ होती है, ज़बरदस्ती किसी के साथ करना अलग बात होती है। तो इन चीज़ों से थोड़ा बचें, अवॉइड करें। आप ये गलत करने से पहले अपने परिवार के बारे में, देश के बारे में सोचें। भाई मैं तो देश को सबसे इंपॉर्टेंट मानता हूँ, क्योंकि ये इंटरनेशनल हम कंट्री में आ जाते हैं तो देश की नाक का सवाल होता है। अगर आपके आपके साथ वाले गलत काम कर रहे हैं तो अखबार में आता है। यहाँ पे देखो न्यूज़, गल्फ न्यूज़ है ये, इसमें है पाकिस्तानी, कितना वर्ड है गंदा, कितने लोगों की जुबान पे वो नाम चढ़ गया, पाकिस्तानी आदमी था। तो कितने चाहिए इंडियन हो, अगर इंडियन गलत करता है तो गलत ही है ना। तो आप भी इन चीज़ों का विरोध करें, आपके सामने की गलत हो रहा है तो आपका रोकने का अधिकार है, क्योंकि उसका नाम खराब होने का मतलब आपका नाम खराब होना, और आपका होना मतलब आपके देश का नाम खराब होना, कि ये गलत बातें हैं। बस ये जानकारी देनी थी। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।